Hi everyone, this is Veronica. आज का टॉपिक हमारा डिस्कशन का food wastage पे है कि हम लोग ग्लोबली भी अगर बात करें बहुत सारा खाना जो है वो waste होता है। हम सिर्फ उस खाने की यहाँ पे बात नहीं की जा रही है, यानी जो हमारे हाउस होल्ड्स में waste होता है, डिफरेंट लेवल्स की भी बात हो रही है, यानी उसकी प्रोडक्शन से लेकर कंजम्पशन तक कितना food wastage होता है, ये हम डिटेल में बात करेंगे। आपकी कोई भी क्वेरी हो आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, because I feel together we can make a huge difference, चाहे फेसबुक पे या इंस्टाग्राम या टेलीग्राम। पीडीएफ जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं। यहाँ पे exam के लिए अगर इस तरह का कोई सवाल आता है उसको कैसे लिखना है ये भी मैं साथ-साथ में आपको बताऊंगी। पहले इस रिपोर्ट को हम डिस्कस करते हैं। Food waste सिर्फ इंडिया में ही नहीं, अक्रॉस द ग्लोब प्रॉब्लम है। बहुत ज़्यादा खाना waste होता है। अब देखिए 40% of food being produced being wasted. जितना भी खाना प्रोड्यूस होता है उसमें से 40% जो है वो waste होता है, एंड 40% इज़ ह्यूज। कितने लोग hunger से मर रहे हैं, अंडर नरिश्ड हैं। अगर ग्लोबली बात करें, जितने भी माल नरिश्ड बच्चे हैं, हर तीसरा बच्चा इंडियन है। और अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो जितना भी खाना इंडिया में एक साल में आप कह सकते हैं waste होता है, उसकी वैल्यू 92,000 करोड़ है। रेवेन्यू की बात कर रहे हैं तो आप देखिए कि हम इस ये जो वेस्टेड food है इसको अगर ठीक करने का प्रोसेस सीख जाएं, जो चैलेंजेस हैं उनको ओवरकम कर लें, उस अपॉर्चुनिटी को यूज़ कर सकते हैं hunger और food स्कैरसिटी की प्रॉब्लम दूर करने के लिए। अब देखिए exam में अगर ये क्वेश्चन आए उसको कैसे अप्रोच करना है। Exam में जैसे आपको पता है कि पहले आप इंट्रोडक्शन लिखते हैं, बॉडी लिखते हैं, कंक्लूजन लिखते हैं। चाहे वो आपका आंसर राइटिंग हो चाहे एसे हो, उसका पैटर्न यही रहता है। तो कभी भी इस तरह का कोई भी सवाल आए तो पहले आप किसी रिपोर्ट को मेंशन करिए जो आपको याद होनी चाहिए कि इस रिपोर्ट ने इस चीज़ के बारे में ये कहा था। Food wastage की बात कर रहे हैं तो आप food waste index report 2021 की बात कर सकते हैं, जो भी लेटेस्ट हो उसको मेंशन करना सही रहता है। तो आप डेटा जो है उसको यहाँ पे बता सकते हैं। अब देखिए food waste इंडेक्स रिपोर्ट क्या कहती है, बॉडी और कंक्लूजन का भी मैं साथ-साथ बताती जाऊंगी आपको। तो देखिए food इंडेक्स रिपोर्ट क्या कहती है और ये किसने किया, कंडक्ट किसने किया ये report, United Nations environment programme UNEP ने, और इसका पार्टनर यहाँ पे WRAP रहा। और इन्होंने कहा 930 million tons of food waste 2019 का इन्होंने बताया कि 2019 में 931 मिलियन टन जो food waste है वो जनरेट हुआ है। 61% अगर इस food waste का आप देखेंगे तो वो हाउस होल्ड से आया। 26% अगर देखेंगे तो जो food सर्विस वाले हैं, चाहे वो रेस्टोरेंट्स हो गए या जहाँ से भी आप लोग खाना खाते हैं, food सर्विस से आया, और 13% आया रिटेल से। तो इतना खाना waste हुआ है 2019 में, 931 million tons, and it is huge. Okay, और इंडिया ने कितना कंट्रीब्यूट किया वो देखिए। Staggering amount, India contributed stunning 68.8 tons a year. वैसे भी ऑन एन एवरेज देखा जाए तो इंडिया में 68.8 टन जो खाना है, जो Food Waste है, वो जनरेट होता है। इसका मतलब आप लगा ले लगा लीजिए इंडिया में जितने भी घर हैं, हर घर हर साल 50 केजी खाना जो है उसको waste करता है, Food Waste जनरेट करता है। ओके, अब the state of food security nutrition in world 2020 report, ये एक और रिपोर्ट है, यहाँ पे आप कोट कर सकते हैं। 189.2 million people are under nourished in India, almost लगा लीजिए 190, ओके, 189.2 मिलियन लोग जो हैं इंडिया में अंडर नरिश्ड हैं, जिनको पोषण अच्छे से नहीं मिलता, न्यूट्रिएंट्स अच्छे से नहीं मिलता, वो माल नरिश्ड हैं या आप कह लीजिए अंडर नरिश्ड हैं। ये भी डेटा है आपके लिए, क्योंकि मुझे बहुत लोग सोशल मीडिया पर रिक्वेस्ट करते हैं डेटा बताइए, तो दिस इज़ द डेटा जिसको आप अलग से बुलेट पॉइंट्स में लिख सकते हैं। काफ़ी लोग पूछते हैं कि वीडियो में से पॉइंट्स कैसे बनाएं, तो देख लीजिए इस स्लाइड में ये चीज़ नोट करने वाली है, ये Food Waste के लिए आपका डेटा है कि कितने लोग अंडर नरिश्ड हैं। अगर इस तरह से हम इसको काउंट करेंगे तो आप कह सकते हैं 14% पॉपुलेशन इंडिया की अंडर नरिश्ड है। There needs to be three pronged approach to tackle the issue. अब जब एक्सपर्ट से पूछा जा गया कि इस चीज़ को हम कैसे ठीक कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि हम थ्री प्रोंग्ड अप्रोच यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे मैंने इंट्रोडक्शन की बात कही थी कि इंट्रोडक्शन में आप डेटा और रिपोर्ट्स को मेंशन कर सकते हैं, फिर आप धीरे धीरे क्या आ सकते हैं, देख सकते हैं कि हमारे सामने प्रॉब्लम्स क्या हैं। प्रॉब्लम में जैसे मैंने आपको बताया कि food जब जनरेट होता है, वहाँ से लेकर उसकी जनरेट होता है यानी प्रोड्यूस होता है। प्रोड्यूस कहाँ से होगा? फार्म्स में, खेतों में प्रोड्यूस होगा। प्रोडक्शन से लेकर कंजम्पशन तक, जब तक हम उसको खाते, एक बहुत लंबा प्रोसेस है। प्रोड्यूस होगा, फिर उसको हार्वेस्ट किया जाएगा, उसको प्रोसेस किया जाएगा, उसको पैक किया जाएगा, रिफाइन किया जाएगा और फिर कंज्यूम करेंगे। तो यहाँ पे Food Wastage में कहते हैं कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि कंजम्पशन लेवल पे आके ही waste होता है, वो हार्वेस्टिंग लेवल पे, प्रोसेसिंग लेवल पे, पैकेजिंग लेवल पे, हर लेवल पे जो है वो waste होता है। ये लेवल्स को मैनेज करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे सामने। दूसरा, हाउस होल्ड से इतना waste हो रहा है, ये हमने देख लिया कि ऑलमोस्ट आप देख लीजिए फिफ्टी के जी एक घर से हो रहा है। और डिफरेंट डिफरेंट मैंने आपको यहाँ पे सेक्टर्स बताए कि ओके कहाँ पे लिखा था, यहाँ पे लिखा था ना कि कितना हाउस होल्ड से आ रहा है, कितना food सर्विस से आ रहा है, कितना आपका रिटेल से आ रहा है। तो ये चैलेंजेस हैं कि जहाँ से खाना waste हो रहा है, ये चीज़ आप लिख सकते हैं। देन अब नेक्स्ट मैंने कहा कि इसको हम इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं। डिफरेंट शेफ्स की ओपिनियन यहाँ पे ली गई। तो शेफ्स क्योंकि खाने से सबसे ज़्यादा डील करते हैं तो शायद वो हमको कुछ अच्छा अप्रोच बता सकें। अब देखिए शेफ्स का मानना है कि किसी भी रेस्टोरेंट, क्योंकि food सर्विस जहाँ पे है वहाँ पे भी खाना काफ़ी waste हो रहा है, शेफ्स रिस्पॉन्सिबल है किसी भी जगह का मेन्यू बनाने के लिए। कहीं आप होटल में जाते हैं, मेन्यू मांगते हैं, तो वो किसने बनाया होता है? वहाँ के शेफ्स ने बनाया होता है, तैयार किया होता है सीज़न के हिसाब से। तो यहाँ पे मेन्यू जो है वो अपने सीज़न के हिसाब से मेन्यू सेट किया जा सकता है। ऑफ सीज़न चीज़ें मत रखिए, वो waste जाएंगी। sustainability, पोर्शन साइज़ जो है उसका ध्यान से रखिए कि एक इंसान कितना खा सकता है, उसके उत-, उतना ही उसको खाना दीजिए। तो ये सब चीज़ें डिसाइड की जा सकती हैं। उसके बाद ये शेफ़ लेवल पे बात आ गई, एक थ्री प्रॉन्ग अप्रोच में एक जो आ गए शेफ्स आ गए। दूसरा गवर्नमेंट और बाकी अथॉरिटीज़ की बात की गई है कि इंडस्ट्री लीडर जो हैं वो mobile technology, online cashless payments introduce कर सकते हैं। अब ये चीज़ यहाँ पे क्यों गई, क्या कही गई है, क्योंकि जो मैंने आपको लेवल समझा है कि हर लेवल पे खाना जो है वो waste हो रहा है, उसको हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी इम्प्रूव करके कि, कि जिस तरह से इंडिया बहुत आगे बढ़ रहा है, मोबाइल टेक्नोलॉजी में हम इतने आगे बढ़ गए, ऑनलाइन कैशलेस पेमेंट्स में हम इतने आगे भ-, बढ़ गए, तो क्या हम food मैनेजमेंट को लेके कोई टेक्नोलॉजी नहीं ला सकते कि खाना waste ना हो, यानी रिसाइकल कर सकते हैं। अच्छी टेक्ना-, टेक्नोलॉजी होगी तो चाहे खाना waste भी हो रहा है हम उसको रिसाइकल कर सकते हैं। तो ये एक पॉइंट यहाँ पे आप लिख सकते हैं। और थर्ड प्रॉन्ग, दो प्रॉन्ग्स मैंने आपको बताया, थ्री, थर्ड प्रॉन्ग इज कि देखिए third prong is something will come back to many professional chefs की यहाँ पे बात हो रही है, जो लोकली सोर्स्ड प्रोड्यूस लेते हैं और पोटेंशियल वेस्टेज को कम कराते हैं। जब हमें खाने को एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करके ले जाना पड़ता है कि देखिए आपको नॉर्थ इंडिया में साउथ इंडियन food मिल रहा है, एक तरफ से तो अच्छा लगता है, बट अगर कुछ चीज़ें इतना ट्रैवल करके आ रही हैं तो उतना ज़्यादा food वेस्टेज, उनकी शेल्फ लाइफ कम हो रही है और वेस्टेज इंक्रीज़ हो रही है। तो शेफ़ क्या कर सकते हैं, अपने रेस्टोरेंट्स में, जगहों पे लोकल प्रोड्यूस क्या है उसकी डिशेस जो हैं वो बना सकते हैं। ये सर्विस सेक्टर की बात आ गई। अब देखिए अगर आप सोचें कि food वेस्टेज का जो प्रॉब्लम है इंडिया में, ये एक मॉडर्न प्रॉब्लम है। अगर आप हमारे पुराने जनरेशन के लोगों को देखेंगे तो वो इतना खाना waste नहीं करते थे, खाने की बहुत कदर करते थे। एंशिएंट सिविलाइजेशंस आप देखेंगे बहुत प्रूडेंट थे वो food को लेके, हमारे पेरेंट्स, ग्रैंडफादर, food, कुकिंग, हर चीज़ को लेकर। अब देखिए जैसे मैंने बताया फोर्टी परसेंट food इंडिया में waste होता है हर साल, क्योंकि हमारे फ्रैगमेंटेड food सिस्टम्स हैं। ये फ्रैगमेंटेड food सिस्टम्स जो मैंने आपको लेवल समझाए ये उन्हीं की बात हो रही है। फ्रैगमेंटेड food सिस्टम्स हैं और सप्लाई चेन्स जो हैं हमारी बहुत ही इनएफिशिएंट हैं। और ये चीज़ अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो फिगर्स हम बता रहे हैं, food and agricultural organisation F A O जो है वो भी यही चीज़ बोलता है कि अभी food कंज्यूमर तक नहीं पहुँचता, उससे पहले ही बहुत जो वेस्टेज है खाने की वो शुरू हो जाती है। अब सिग्निफिकेंट अमाउंट जो है, नेक्स्ट चैलेंज क्या आता है, अभी तक जो हमने शेफ और थ्री प्रॉन्ग्ड अप्रोच बात की वो food सर्विस सेक्टर की बात की। उसके बाद हम लोग भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। एक बहुत बड़ी मात्रा में food waste होता है हमारे घरों से। अब food waste इंडेक्स रिपोर्ट 2021 हमको दिखाती है, जो मैंने आपको बताया कि एवरेज आप मान लीजिए फिफ्टी के जी food हर साल एक घर से बाहर waste होता है।
Food waste कहाँ जाएगा बाद में? लैंडफिल्स में जाएगा, उसको डंप कर दिया जाएगा। अब उससे नुकसान क्या है? ग्रीन हाउस गैसेस। उससे बहुत ज़्यादा पोटेंट ग्रीन हाउस गैसेस आपकी एटमॉस्फेयर में जाती हैं, जिससे ग्लोबल वार्मिंग होती है। तो ये चीज़ भी अपने आंसर में आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि क्या आपने एक पॉइंट जो पहले लिखा, डेटा दिया, उसके बाद आपने फूड सेक्टर की बात की, यहाँ पे हमने सोल्यूशन की बात भी थोड़ी बहुत कर दी है, थ्री प्रॉन्ग अप्रोच की, लेकिन उससे पहले आप ये भी बता सकते हैं इससे प्रॉब्लम्स क्या हैं। खाना waste होने से ग्रीन हाउस गैसेस एटमॉस्फेयर में जाएंगी, ग्लोबल वार्मिंग जो है वो होगी और हमको इन्वायरमेंटल इम्प्लीकेशंस उसके देखने को मिलेंगे। अब देखिए नेक्स्ट, पैंडमिक ने हमारी फूड वेस्टेज की प्रॉब्लम को और ज़्यादा बढ़ा दिया, इंक्रीज़ कर दिया। कैसे? क्योंकि बहुत ज़्यादा खाना इस टाइम पे waste हुआ, क्योंकि बहुत सारे जो ग्रेन्स थे, जो स्टॉक्स स्टॉक किए हुए थे, वो वहीं पे रह गए। आप देख सकते हैं 65 lakh tons in the first four months 2020 में इकट्ठा हुआ और वो गोडाउन्स में ही वो चीज़ें हमारी ख़राब हो गई, क्योंकि जो डेली वेज लेबर्स थे उनके पास इतने पैसे ही नहीं थे कि वो खाना ख़रीद पाते, उनकी इतनी इनकम ही नहीं बची थी, तो हमारा बहुत ज़्यादा food जो है वो waste हुआ। उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो पैंडमिक में हमारा इतना food waste हुआ, यहाँ पे फार्मर्स का भी बहुत नुकसान हुआ। एक तरफ से लॉकडाउन में हमने एसेंशियल कमोडिटीज़ की मूवमेंट को बोला कि ओके एसेंशियल कमोडिटीज़ जो हैं उनको ट्रांसपोर्ट कीजिए, मूवमेंट कीजिए, लेकिन फार्मर्स ने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया कि वो एक जगह से दूसरी जगह मार्केट्स को कैसे एक्सेस करें। इस वजह से बहुत ज़्यादा फूड वेस्टेज जो है वो हमको दिखी। और होर्डिंग, अगर जो मिडिल क्लास थी वो लॉकडाउन से इतना डर गई थी, बहुत ज़्यादा जो ग्रेन्स हैं उन्होंने होर्ड भी कर लिए थे, रख लिए थे घर में। तो यहाँ पे केस स्टडी की हम बात करते हैं, सफल आउटलेट्स की बात करते हैं कि कितना खाना यहाँ पे waste होता है। केस स्टडी है, आपको समझ में आएगी। एवरेज कितना खाना एक सफल आउटलेट डिस्पोज ऑफ करता है, 18.7 केजी डेली। ओके, तो इसका मतलब seven point tons, seven point five tons of food जो है डेली डिस्कार्ड होता है अगर सफल के 400 आउटलेट हैं दिल्ली में, तो यानी 7.5 tons of food waste जाता है। तो आप देख सकते हैं approximately 84.7 of the total food waste recorded was thrown in the bin. अब जितना भी food waste होता है टोटल 100% में से, उसका 84.7% जो है उसको डस्टबिन में फेंक फेंक दिया जाता है। और फिर कुछ लोग हैं समझदार जो शायद एनिमल्स और गरीब लोगों को बचा हुआ खाना फीड करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो बिन्स में 84.7% food जो हमारा डस्टबिन्स में जा रहा है, इसमें से maximum food, significant portion of food अगर आप देखेंगे वो एडिबल है, वो खाया जा सकता है, वो फेंकने लायक नहीं होता। और इतना अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर सफल आउटलेट का केस स्टडी हमको दिखाता है कि 2000 लोगों को इससे डेली फीड किया जा सकता है जो कि खाना अफोर्ड नहीं कर सकते। तो आज मैंने आपको बहुत ज़्यादा एस्टॉनिशिंग स्टैटिस्टिक्स जो हैं food Waste के वो बताए हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यहाँ पे डिफरेंट सेक्टर्स की हैं, हाउस होल्ड की भी हैं, इररिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन पैटर्न्स भी हैं हमारे, इसलिए अपने लेवल पे भी जितना हो सके कभी खाने को waste मत कीजिए। हम अपने लेवल पे क्या-क्या स्टेप्स ले सकते हैं जब ग्रॉसरी शॉपिंग के लिए जाएं, जो भी चीज़ ल-, आ, आप ले रहे हैं मिनिमम खरीदिए, सिंगल यूज़ के लिए जो पैकेजिंग है उसको कम से कम खरीदिए, राइट। और जो हम शादियों पे इतना खाना वहाँ पे भी waste होता है, बुफे सिस्टम्स, अ, की तरफ जाते हैं रेस्टोरेंट्स में, वहाँ पे खाना जो है वो बहुत ज़्यादा waste होता है, जो हम food सेक्टर की बात कर रहे थे। कम्युनिटी लेवल पे भी हम क्या-क्या कर सकते हैं, ये देखिए, ये कंक्लूजन की तरफ आ रहे हैं कि आपको एक पॉजिटिव चीज़ बतानी है कि हम क्या कर सकते हैं। Food बैंक्स जो है, जैसे Food बैंक्स खोल सकते हैं, मिनिमम ग्रॉसरी के लिए जा रहे हैं, सिंगल यूज़ जो चीज़ें हैं उनको कम से कम खरीदिए, कम्युनिटी लेवल पे आइडेंटिफाई कीजिए कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस काम करेंगी। जैसे कोयम्बटूर में no waste, uh, no food waste करके एक ऑर्गेनाइजेशन है जो रीडिस्ट्रीब्यूट करती है, एक्सेस food जो रहता है वो नीडी और हंग्री लोगों में रीडिस्ट्रीब्यूट कहती है। इस, इस तरह से आप इसको क्या बोल सकते हैं, Food बैंक। आपने इस तरह की न्यूज़पेपर में खबरें सुनी होंगी, लोगों ने रेस्टोरेंट्स के बाहर रेफ्रिजरेटर्स लगा दिए कि जो बचा हुआ खाना है वहाँ रख दीजिए ताकि किसी को भी ज़रूरत है वो यहाँ से आके खाना खा सकता है। तो इस तरह के जो स्टेप्स हैं वो यहाँ पे लिए जा सकते हैं। उसके बाद Food वेस्टेज को बचाने का एक और अच्छा, अच्छा तरीका है कुकिंग का, कि आप देखिए किस चीज़ के पत्ते, लीव्स हम खा सकते हैं। नॉर्थ इंडिया में लोग साग बहुत खाते हैं, वो लीव्स हैं। कुछ एरियाज़ में शूट्स खाए जाते हैं, नॉर्थ ईस्ट एरियाज़ में बैम्बू शूट्स को खाया जाता है। तो अलग-अलग जगह की प्रैक्टिसेस जो हैं वो हम अपना सकते हैं। कुकिंग मेथड में भी गोभी की सब्ज़ी बनती है, अ, डंठल जो होते हैं उसकी सब्ज़ी बनती है, अदरवाइज़ लोग उसको फेंक देते हैं, जो स्टेम्स नीचे वाला पार्ट रहता है कैबेज का, अ, सॉरी कॉलीफ्लावर का, लेकिन उसको भी लोग अच्छे से कुकिंग करके बनाते हैं। तो अलग-अलग, अ, स्टेट्स की कुकिंग प्रैक्टिसेस हमको देखनी चाहिए कि हम food को मिनिमम waste करें। तो यानी जो हमारा ज़ीरो waste लाइफस्टाइल है उसको हमको, अ, सपोर्ट करना चाहिए, अडॉप्ट करना चाहिए, जो इस तरह के इनिशिएटिव्स हैं उनको सपोर्ट करना चाहिए। तो यही था आज का डिस्कशन जो हमने Food वेस्टेज पे किया। वरना देखिए इस तरह का Food वेस्टेज एनिमल्स के लिए भी ख़राब है, क्योंकि बहुत सारा पॉलीथिन में आ, मिक्स करके हम डाल देते हैं, उससे एनिमल्स को भी प्रॉब्लम होती है। खैर अभी बात हम Food वेस्टेज के कर रहे थे, तो आई होप आपको काफ़ी चीज़ें समझ आई होंगी। डेटा भी डिस्कस किया, प्रॉब्लम्स भी डिस्कस की, चैलेंजेस भी डिस्कस किए और पॉजिटिव कंक्लूजन भी डिस्कस किया। इस पे आप लिख के मेरे साथ मेल पे शेयर भी कर सकते हैं, I will definitely go through it, या मेरे टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर सकते हैं। आ, इससे आपको राइटिंग प्रैक्टिस भी होगी। Thank you so much.